Good morning students, आ जाओ सभी जल्दी से, आपकी क्लास शुरू हो चुकी है। टेंथ की एनसीईआरटी मैथ exercise 3.6 होगा, ध्यान से देखना और क्लास को पूरा देखना। देखिए सबसे पहले आप कमेंट करके ये बताना कि आपको क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ मिलना चाहिए या फिर आप बुक से देख लोगे। अगर बुक से देख लोगे तो बहुत अच्छा होगा और आपकी क्लास फटाफट खत्म होगी, क्योंकि इसमें बहुत समय लगता है। तो क्वेश्चन पहला देखना, 3.6 का क्वेश्चन नंबर पहला हो चुका है, सेकेंड वाला आज हम आपको बताएंगे। तो सेकेंड नंबर को क्या कह रहा है, ध्यान से समझना। कह रहा है कि निम्न समीकरणों को रैखिक रूप में व्यक्त कीजिए और उनको हल कीजिए। ये तो पहला वाला था साथियों, ये पहला था, ठीक है, तो इसको तो आप कर लिए हो। दूसरा वाले में कहानी है और वो कहानी क्या है उसे समीकरण में बनाना है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो दूसरा क्वेश्चन समझना क्या कह रहा है, निम्न समस्याओं को रैखिक समीकरण के रूप में व्यक्त कीजिए और उनके हल कीजिए। समस्या क्या है सुनना। ऋतु धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है। ऋतु एक लड़की है जो धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है। धारा मतलब जैसे ये नदी है, इधर को बह रही है, ठीक ना, धारा इधर को जा रही है, तो जिस तरफ पानी बह रहा है जब वो उस तरफ को तैरती है तो क्या कर रही वो, वो दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर रही है, क्योंकि पानी का बहाव भी साथ में जुड़ रहा है, है ना। उसके आगे क्या कहता है, धारा के प्रतिकूल दो घंटे में सिर्फ चार किलोमीटर तैर पा रही है। मतलब जब वो धारा इधर को बह रही, वो इधर को तैर रही है, तो दो घंटे में सिर्फ चार किलोमीटर तैर पा रही। क्यों? क्योंकि पानी उसको ढकेल रहा है उल्टा साइड को, पीछे को। आगे देखना क्या होता है। कह रहा उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए। उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल, यानी कि जब पानी रुक जाए ना बहे, तब वो कितना किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से तैर पाएगी और पानी कितना तेज बह रहा है जो उसको रोक ले रहा है, ये दोनों चीज़ निकालना है। तो चलिए इसका सोल्यूशन हम लोग लिखते हैं। चलो जल्दी से नोट करो फटाफट, लिखिए। इंग्लिश में बोलें कि हिंदी में, जो कहो आप लोग वही बोलें। इंग्लिश में लिखोगे तो लिखोगे let the speed of Ritu in still water and the speed of stream V X kilometre प्रति घंटे एंड वाई किलोमीटर प्रति घंटे। हिंदी में लिखोगे तो कुछ ऐसे लिखोगे, माना ऋतु की स्थिर जल में तैरने की चाल यक्स किलोमीटर प्रति घंटे और धारा की चाल वाई किलोमीटर प्रति घंटे है। नोट कर लो, एक बार फिर से बोल रहा हूं। सबसे पहले लिखोगे माना ऋतु और सॉरी माना ऋतु की स्थिर जल में तैरने की चाल और धारा की चाल क्रमशः x kilometre प्रति घंटे और y kilometre प्रति घंटे है। ये तो आपने मान लिया। अब लिखिए, अब तैरते समय चाल के बारे में बात करते हैं। लिखिए, आप स्ट्रीमिंग, आप स्ट्रीमिंग मतलब जानते हैं, अनुकूल है ना, और डाउन स्ट्रीमिंग मतलब प्रतिकूल। क्या होगा बताइए? अनुकूल मतलब जो उसके लिए सूटेबल है, जिधर को वो तैर रही उधर को ही तैरे तो उसे अनुकूल बोलेंगे, और अगर उसका उल्टा है तो प्रतिकूल है। लिखिए, ऋतु की तैरने की चाल, ऋतु की तैरने की चाल कितनी होंगी तैरने की चाल उसकी? आ, लिखो धारा के अनुकूल, पहले प्रतिकूल लिख लो, धारा के प्रतिकूल। देखो मतलब समझना, तो धारा के प्रतिकूल, देखिए साथियों, जैसे अगर मान लो आप एक चीज़ देखे होंगे, एक्सीडेंट अक्सर रोड पे होते हैं, तो अगर कोई गाड़ी आमने सामने से आके टकराती है तो एक्सीडेंट ज़्यादा बुरा होता है, लेकिन अगर कोई गाड़ी आगे आगे जाती पीछे से कोई ठोक देता है तो उतना बड़ा हादसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि उस समय जो है काफ़ी कम स्पीड से टक्कर होती है। लेकिन अगर सोचो कि एक गाड़ी इधर से आ रही जो कि 100 किलोमीटर प्रति घंटे से है, और एक इधर से आ रही, इधर साइड को आ रही है जो कि 110 किलोमीटर प्रति घंटे की है, अगर इन दोनों में टक्कर होगी तो 210 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से इन दोनों में क्या होगा, बुरा हादसा होगा। मतलब समझ रहे हो ना कि 110 किलोमीटर प्रति घंटे की ताकत जो इसमें मतलब लग के आ रही, जिस स्पीड से ये भाग रही है उधर से भी आएगी तो ज़्यादा भयानक हादसा होता है इस वजह से। और अगर ये आगे पीछे होती एक दूसरे के, एक दूसरे से आगे पीछे होती तो क्या होता, तो उसको तेज़ी के साथ धक्का लगता और वो आगे चली जाती गाड़ी, लेकिन ऐसी स्थिति में कुछ दूसरी कंडीशन होती। तो उसी तरह से जैसे धारा जो है, पानी बह रहा नदी में, अगर उसमें आप कोई चीज़ डालोगे तो बह जाएगा पानी के साथ। वैसे अगर ऋतु ना भी तैरे तब भी वो थोड़ा तो बहुत बहेगी ही, लेकिन अगर वो तैरेगी तो और तेज बहेगी। बात समझ रहे हो ना? लेकिन धारा के प्रतिकूल, प्रतिकूल का मतलब पानी उधर को बह रहा है और आप इधर को तैरोगे तो क्या होगा, उल्टा तैरोगे ज़्यादा ताकत लगेगी और आप कितना भी जोर लगाओगे धीमी तैर पाओगे। तो पहले धारा के प्रतिकूल क्या होगा, हमने माना है कि ऋतु की स्थिर जल में चाल एक्स किलोमीटर प्रति घंटे और धारा की चाल वाई किलोमीटर प्रति घंटे, तो यानी कि इसमें से उसकी जो भी वो ताकत लगाएगी, जोर लगाएगी, उसमें से धारा की चाल घट जाएगी, मतलब वो घटा दिया जाएगा। कहने का मतलब अगर ऋतु 100 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तैर रही है और धारा की चाल 40 किलोमीटर प्रति घंटे है तो वो 40 उसमें से घट जाएगा, ऋतु सिर्फ 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से ही तैर पाएगी। ये मैं आपको एक बता रहा हूँ मानने के लिए, बाकी इतना तेज कोई नहीं तैरता है। अब आगे क्या लिखेंगे, धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल चाल, अनुकूल करेंगे जिधर को पानी बह रहा है उधर को तैरेंगे तो जुड़ जाएगा एक्स प्लस वाई किलोमीटर प्रति घंटे, इसमें भी कर लो किलोमीटर प्रति घंटे। आगे लिखिए अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, प्रश्नानुसार, देखो बहुत जल्दी है आज, प्रश्नानुसार, प्रश्न के अनुसार क्या कह रहा है, कह रहा कि दो घंटे में वो जब धारा के साइड में जाती है, जिधर को धारा जा रही तो बीस किलोमीटर तैरती है, यानी कि two into x plus Y बराबर बीस, और धारा के प्रतिकूल जब वो उल्टा साइड को तैरती है उसको भी करेंगे, लेकिन पहले इसको कर लो। तो ये टू आई माइनस का बीस बराबर जीरो, इक्वेशन नंबर हो गया फर्स्ट। इसको नोट कर लो फटाफट, फटाफट नोट कर लो, आगे चलते हैं फिर। अगला लिखिए, इतना हो गया ना, चलो जल्दी करो फटाफट। आगे क्या है, हम्म, कह रहा कि धारा के ये अनुकूल वाला हो गया, अब प्रतिकूल वाला क्या होगा, इसी के नीचे करना बिना कुछ लिखे, x माइनस वाई। और क्या कह रहा था, आ, कह रहा था कि दो घंटे में ये सिर्फ चार ही किलोमीटर तैर पाती है। कितना तैरती है, चार किलोमीटर। तो two x minus two y minus चार बराबर जीरो, समीकरण नंबर दो हो गया। Adding the equation one and two, दोनों समीकरणों को जोड़ लेते हैं, पहले नीचे तक लगाना फिर ऊपर, नहीं लिख पाए हो तो थोड़ा सा आ, वीडियो को रोक करके लिख लेना। ओके चलिए, बहुत अच्छे, वेरी गुड, लगे रहो लगे रहो। समीकरण एक और दो को जोड़ने पर, तो साथियों मैं दोनों पहले लिख लेता हूँ, two x plus two y minus twenty बराबर zero, two x minus two y minus four का बराबर जीरो। जोड़ोगे दोनों तो ये हो जाएगा चार एक्स, ये कट जाएगा, चिन्ह कोई नहीं बदलेगा, माइनस का चौबीस बराबर जीरो। ध्यान देना, इतना करने के बाद उस साइड में चलते हैं हम सब। टाइम बहुत कम है साथियों। एक्स का मान निकालोगे यहाँ से तो फोर एक्स बराबर चौबीस, एक्स बराबर चौबीस बटा चार, यक्स बराबर छः। देखो चार दोनों तरफ लिखा जाता है, हैरान मत होना। यक्स का मान आ गया, अब यक्स का मान रख दो समीकरण एक में, ये उसके आगे वाले स्टेप में करना उधर साइड वाला, ठीक ना। एक्स का मान समीकरण एक में रखने पर, तो चलो रख दो फटाफट, झटाझट रख दो एक्स का मान। समीकरण एक क्या है, two x plus two y minus का ट्वेंटी बराबर जीरो। एक्स का मान छः आया है तो दो गुणा छः धन दो आई माइनस बीस बराबर का जीरो। यहाँ से निकालोगे तो y इक्वल चार आएगा। अब लिख लो नीचे, अतः ऋतु की स्थित सॉरी स्थिर जल में चाल बराबर छः किलोमीटर प्रति घंटे और धारा की चाल चार किलोमीटर प्रति घंटे। मतलब पानी अगर रुका रहेगा तो ऋतु छः किलोमीटर प्रति घंटे तैर सकती है और पानी जो बह रहा था वो चार किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से बह रहा था। तो कैसी लगी आपको क्लास जरूर बताना। चलते चलते अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लेना और बेल आइकन जरूर ऑन करना। जय हिंद, मिलेंगे फिर अगली क्लास में, इंतजार करना। और अगर अभी तक आपने PVRstudy के तीसरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो PVRstudy 3.0 को तुरंत सब्सक्राइब करें। Thank you.